हमारी संस्कृति में हमें कई चीज़ें विरासत में मिली है और कला, ये तो हमारी भारतीय संस्कृति की सबसे अहम चीज़ है। उन कला में से एक है हैंड एम्ब्रॉयडरी की कला, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो कला है वो पीछे छूटती जा रही है। इसी कला को जीवंत रखने के लिए अलकापुरी में कंज एग्जीबिशन गैलरी में एक एग्जीबिशन रखा गया है, जहां पर कुमुद भट्ट द्वारा सभी कपड़ों में, कॉटन के कपड़े और कुर्तियां, चाहे बच्चों की टी शर्ट्स हो, उन सभी में हैंड एम्ब्रॉयडरी द्वारा डिज़ाइंस की गई हैं।
अलकापुरी के विश्वास कॉलोनी के कंज एग्जीबिशन गैलरी में आज से तीन दिनों के लिए पीकू हैंड एंब्रॉयडरी एग्जिबिशन का आयोजन किया गया है, जिसमें मुकुंद भट्ट द्वारा कपड़ों पर हाथ कढ़ाई कर बेहतरीन डिजाइन्स बनाकर तैयार किए गए हैं। बच्चों से लेकर बड़ों के कपड़ों पर एम्ब्रॉयडरी डिजाइन्स बनाई गई है, जो बेहद खूबसूरत है। साथ ही दुपट्टा और पिलो कवर्स में भी हैंड एम्ब्रॉयडरी वर्क यहाँ देखने को मिलेगा।
मैंने एक कुर्ती लिया है दो तीन और उसमें वर्क था तो वो वर्क हैंड वर्क था इसलिए मुझे अच्छा लगा और जिसने भी किया मैंने उसके लिए लिया कि भाई आजकल कोई हैंड वर्क करता नहीं है और कोई लेता भी नहीं और अप्रिशिएट भी नहीं करता है। तो मुझे लगा कि मैं अप्रिशिएट करके उनके पास से कुछ लूँ, इसलिए मुझे वर्क बहुत उनका अच्छा लगा और कापड़ भी इतना अच्छा था और मेरी परफेक्ट फिटिंग था इसलिए मैंने ले लिया है। और बच्चों का भी अच्छा है, कोई गिफ्ट में अगर देना चाहे तो वो ले सकते हैं यहाँ पे।
मैं ये बताना चाहती हूँ कि जो हमारी संस्कृति है, आजकल जो मशीन वर्क चल रहा है, सभी लोग इसकी ओर मुड़ रहे हैं। तो जो हमारे बुजुर्गों ने किया है, ये तो सब हमको संभालना ही पड़ेगा। जो लोग भूल रहे हैं, तो मेरे को शायद लगता है कि ये सब कुछ फिर से वापस आए। और एक ये भी हो सकता है ना कि कोई इनके वजह से कमा भी सकता है, इनके भी उपार्जन भी हो सकता है ना। और सभी को ये पसंद तो है ही, लेकिन करने की थोड़ी मुश्किल है, दिक्कत है। फिर भी बात तो यही है कि हमारी जो कला है, जो सब लोग भूल रहे हैं, वो फिर से वापस आ जाए।
ये विचार आपको कब और कैसे आया?
मैंने उत्कर्ष विद्यालय में बालवाड़ी सेक्शन में बच्चों के साथ, तीन साल के बच्चों के साथ तीस साल तक जॉब किया। और जब बच्चों की निखालसता देखी, बच्चों के साथ बच्चे होकर खेले, सब कुछ सीखे, तब मेरे को पता चला कि अब रिटायर हो गए। तो जब ना रिटायरमेंट होता है तो सब कुछ सोचते हैं कि अभी छोड़ो भाई, हमने तो बहुत कुछ काम कर लिया, अभी हम रिटायर, हमारी उम्र हो गई। लेकिन उम्र ऐसे नहीं होती, उम्र होगी फिर आप सोचो, सोचोगे कि उम्र हो गई तो हो गई। लेकिन इनके बाद जब मैंने सोचा कि ये सब घर बैठे बैठे तो कुछ करना ही पड़ेगा, तो मेरी मम्मी और मेरी बड़ी दीदी प्रवीणा, इनको शायद इनका ज़्यादा शौक था, तो इन्होंने भी मेरे को गाइड किया कि आप ऐसा करो, थोड़ा कुछ ये सीख लो और इसको आगे आगे बढ़ाते जाओ। तो मैंने सोच लिया कि चार पाँच साल पहले कि भी अब ये करना ही है, करना ही है, और करते करते यहाँ तक पहुँच गई।
यहाँ पर बच्चों के जो आपने डिज़ाइन बनाए हैं उसमें कई सारी चीज़ें जैसे पानी बचाना और भी मुझे मैसेजेस जैसा कुछ दिखाई दे रहा है डिज़ाइन आपके, तो इसके पीछे क्या रीज़न?
इसके पीछे ना अब आप सोचते हैं कि पूरी पूरा विश्व अभी पर्यावरण बचाने के पीछे लगा जुटा हुआ है। तो ऐसा लगता है तीस साल बच्चों के साथ काम किया तो हमको लगा कि ना बच्चों को जो कुछ हम सिखाते हैं, तो गुजराती में कहावत बोलते हैं ना कि नानो छोड़ वाड़िए तेम बड़े। तो छोटे बच्चे हैं, इनको हम जो सिखाते हैं, जो बताते हैं, तो इनके जहन में उतर जाता है इसीलिए, और वो इनको हमेशा के लिए याद रख के इनको आगे बढ़ाते हैं। तो आज का यंग जनरेशन तो वैसे भी अच्छा काम कर ही रहा है, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन मैंने सोचा कि छोटे बच्चे अब छोटे हैं तब से सीखेंगे कि हमको पानी बचाना पड़ेगा, हमको वृक्ष को नहीं काटना है, हमको प्लास्टिक का यूज़ नहीं करना है, हमको पानी में प्लास्टिक नहीं फेंकना है, क्योंकि ना सभी की ज़िंदगी है, सभी को बचाना है। तो मैंने सोचा कि छोटे बच्चे पहनेंगे, अभी से सीखेंगे, क्योंकि पहनेंगे तब तो सोचेंगे मैंने क्या पहना है। तो ज़्यादा से ज़्यादा मैं ऐसा सोसाइटी को मैसेज देना चाहती हूँ कि भाई ये करना ही पड़ेगा। हम तो अब चले उम्र की ओर, लेकिन इनसे सब बच्चों का भविष्य बनेगा और ये बहुत ज़रूरी है कि ये सब बचाना पड़ेगा, वरना हमारी लाइफ क्या कहाँ चलेगी पता नहीं।